है कि सो वेलकम बैक टू मैं चैनल जिसे प्रिविएस वीडियो में हम आपको बता है कि डिसक्शन कर रहते हैं लोग क्या बिहार पॉल टेक्निक उइसमिय में चैनल पॉल टू भा हूं वसक्ष्क का इसस्ता करवा है आपको अब्रेशन टू क्या है है अच्छे हैं करिये अच्छे जिसक्रण हुआ था आपका different type questions यहां से start के थे लगवा 15 से 16 question discussion हुआ था तो आप इसको previous video को आप जाके देख सकते हैं पिछले video को playlist में जाएएगा YouTube पे हमारा channel का नाम है career by the point उससे आप visit करके देख सकते हैं ठीक है हमारा suggestion एगा कि आप क्या करिए पहले video को पाउज करके देखिए अब खुद से try करिए इसको solve करना की अगर नहीं हो रहा है आपसे solve तब ही आप solution देखिए अगर आप देखके समझेगा तब आप से exam में भी problem हो सकती है इसलिए आप क्या करिए जैदा से जैदा आप self से उसको देखिए पहले ठीक है और फिर उसको आप वीडियो से देखिए यही आपका था यह वीडियो कुछ लगवा 15 यहां तक हो गया था ठीक है यह यहां तक हो गया था तेरह तक हो गया था आपका questions हम लोग आज 14 questions से start करेंगे ठीक है इस वीडियो में 14 नमर क्वेशन को पढ़िए कि कह रहा है कि बिन्दू ओ पांच छे और माइनस एक और माइनस चार को जोड़ने वाली रेखा को वाय अक्षी द्वारा किस अनुपात में बाटा जाएगा यह question समझना है यह कोई कि वाय आप से ठीक है और यह होजाएगा आपका एक्स अग्षा कि यह क्या है एक्स यह को जाएगा यह होजा गए रेखाए यह है प्लस वाई यह प्लस y यह बाय। यह हो जाएगा आपका-y यह प्लस 1-1 –4 यहाँ पे हो जाएगा दोनों को लाइन मिलाईएगा से let's करने वाला लाइन इसे मैं अल गॉलेंट करेगा रहा है यहाँ क्या कर रहा है है wasierra इसी पॉइंट जो कट lust से इसमें तो कितना था गete कि इस रहा है कि कि अगर यह लेंथ मालीच यहां से यहां था कि M है और यह N है यहीं हम लोग को निकालना है M by N का रचियो क्या होगा ठीक है यह हमारा क्वेश्चिन से आपको पता ही होगा इस कोड़नेट है यह यह कोड़नेट है तो इस पर X का वैलू कितना होगा ओगा 0 वाई-एकस इस पर X का वैलू कितना होता है 0 और Y कुछ वैलू होगा हम लोग यह पता है एक फर्मूला होता है कि दो लाइन अगर इस है इसका कोड़नेट X1 और Y1 है और यह है X2 और Y2 ठीक है और यह M है और यह N रिचियो में डिभैड है ठीक है रिचियो फर्मूला पात फर्मूल्ला होता है तो इस कोडिनेट निकला है इस पॉइंट का कोडिनेट निकलना है तो किसे निकल येगा तो एक्स होगा M into x1 plus N into x2 ठीक है पट्टा M1 plus M ये तो सेम फर्मूला यहां पर यूज करती जिएगा देखिएगा इस पॉइंट का एक्स कोडिनेट कितना है जीरो है और यहां पर एक्स कोडिनेट ही कर माइनस 1 into N हो जाएगा प्लस 5 into कितना हो जाएगा M divided by हो जाएगा M plus N यहां सा स्वल्व करिएगा तो कितना जाएगा 5 M minus N equal to 0 तो M by N equal to कितना आ गया पांच बट्टा एक आट मिंस वह 5 is to 1 हो जाएगा तो बस एक यह फर्मुला यूज करना था आप यह फर्मुला को रिमेंबर रख सकते हैं कि दो लाइनों को जब काट करता है यह कोडिनेट यह कोडिनेट रहता है यहां पर सी है बी चोला पॉइंट M by N के रेसे में डिवाइड करते हैं तो इस तरह से हम लोग इस बिंदू को लिए सकते हैं फिका है नेक्स कोईशन को देखते हैं अगला कोईशन है क्या है कि A, B, C और B, D, E दो सभावत तिर्भوج इस परकार है कि B, C का मदविंदू D है तिर्भुझ A, B, C और B, D, E के छेतरफल का अनुपात क्या होगा थेकि मैं कुईशन से एक यह तिर्भूज है कोई एक संभावु तिर्भूज है कौन सा भी तिर्भूज है संभावु ए बी सी ठीक है संभावु तिर्भूज मतलब क्या हुआ सब भूजा बढ़ावर होगा इसका बूजा कितना है यह कौन सा तिर भुजा ही है सम बाहु तिर भुज डाइट में विन्स क्या वो इसका मिनिंग हुआ सब भुजा क्या होगा बरावर बरावर ठीक है सब भुजा बरावर होते है तो अगरी संभाहु तिर भुजा इसमें एक पॉइंट है कि डीच का मदविंदु क्या है डीप यह आपकट डीइं ये आपका दीप यह इसका बीच भुला प्विंद क्या है? कि स &D से दखिया इस से और एक और ट्राइंगल बनता है वोह औहरा किया है ये हो गया पाललीजपेश प्रिंद डी ठीक है यह भी एक संभाव तिर्भूज है इसका लेंद कितना हो जागा ay2 यहां पर यह questions क्या है एक तो आपका था पहला triangle ठीक है a b c a b c और दूसरा triangle वना ठीक है दूसरा triangle है इसका नाम पर यह आपका यह d हो जाएगा यह हो जाएगा e और यह हो जाएगा आपका b ठीक है b triangle है इसका side कितना है भूजा a है और इसका side कितना हो जाएगा ay2 तो दोनों का area का ratio निकालना है कि कोशन के दिया हुआ है कि हम लोग को area का ratio निकालना तहीं से निकाले का देगे बहुत असान हो जाएगा यह कि आप लोग को पता ही होगा तिर भूज संबाव तिर भूज का area कितना होता है चैटरफ़ पूस्टा इसवाइल यहां पर कितना हो जाएगा रूट वाय खुट ओ एसटर फ्फल निकाल लिएगा तकितना होजाएगा आपका इसका भूजा कितना है रूट 3 वाइब 4 भूजा कितना है यहां से कैलकुलेट करेगा तो कितना आजागा यह रूट 3 वाइब 4 यह हो जाएगा एस्कुराइब 4 दूनों का ररिचर निकैलना है तो छेतरफल City का डिष्ञा एबी टी इका निकालना है तो ब्रावबर कितना हो जाएगा एबीजी का च्छत्रफल कितना है रूट 3 by 4 a² और इसका कितना है रूट 3 by 4 a² by 4 इससे ये चैंसिल हो जाएगा एससे ये चैंसिल बराबर कितना बच गया वान एट मिस्कार एससे कितना हो गया 4 is to 1 एंसर क्या जाएगा इस तरह से आप इस क्वेशन को सब्सक्राइब कर सकते हैं दोनों को कुछ नहीं करना था सब्सक्राइब को और एक आपको सिंपल फर्मुला यूज़ करना था संभाव तेर पूज़ का छेत्रवल का फर्मुला होता है रूर थिरी भाई फोर भूज़ा एसक्वेर अगला क्वेशन देखते हैं क्यारा यदि समांतर श्रेनी या पर्थम और अंतिम पद्र पद क्रम सा 17 और 350 है और समान अंतर आल पाच है तो पदों के संग्या कितना होगा इव दे फास्ट अन लास्ट टर्म देएपी और 17 और 350 प्रेस्पेक्टिवली और कॉमन दिफरेंस इस नाइथ इंदर नम्मर टम्स तरहाए एक समांतर श्रेनी है ठीक है समांतर कोई समांतर श्रेनी उसका फस्ट पद है पर्थम पद्या हुआ है कितना है सत्रव अंतिम पद दिया हुआ है आपका है 350 और समान अंतराल दिया हुआ है नो ठीक है तब कह रहा है इसमें टूटल पद की संख्या कितना होगा कि पदों की संख्या कितना होगा देखिए पदों की संख्या निकालने के लिए बहुत एक सिंबल आपको यूज करना पड़ेगा देखिए पदों के संख्या होता है TN इस इकल टू होता है A प्लस N माइनस 1 इंटू D ठीक है जहां पे A है पहला पद ठीक है इन है पदों की संख्या पदों की संख्या और आपका D है समान अंत्राल अंत्राल ठीक है और TN है आपका अंतिम पद अंतिम पद यहां पे सब कुछ की बहने देखिए अंतिम पद कितना है देखिए 350 पहला पद कितना है 17 प्लस यही नम्मर अंत्राल कितना है D 9 यहां से देखिएगा कल्कुलेट करने के बाद यह कितना हो जाएगा N-1 इंटू 9 इस इकल टो कितना हो जाएगा 350 माइनस 17 ठीक है 350 माइनस 17 तो 350 में से 17 को घटाएगा कितना बज़ेगा यह 330 कितना बज़ेगा 330 कितना बज़ेगा 330 राइट मिंस हुआ इसको यहां पर लिख लेते हैं कि 350 माइनस 17 हो गया आपका 333 ठीक 333 तो हम लोग लिख सकते N-9 इकल टो कितना हो जाएगा 330 अब 9 से डिभाइट कर देखिएगा 330 का कितना हो जाएगा नाधिया 27 यहां पर कितना बज़ेगा 973 36 37 हो गया तो N-1 इकल टो कितना हो जाएगा सा इधिष तो N-1 इकल टो कितना हो गया सा इतिष पलस एक पूटल कितना हो गया तो इस तरह से आप इसको समान से स्रेनी का कुश्चन कर सकते हैं अगला कुश्चन है तो फिप्टीन मुल्टिपल आठ के पर्थम पंद्र गुनाल नोजों का योग्या होगा देखें जैसे आठ का पहाड़ा पर्थे ना एट वन जा एट ना एट टू जा इसे करकर के हम लोगों को जाना है टाइमस फिप्टीन ठीक है उसका वैलू आएगा इस सब का सम कितना होगा तो इसको एड कर यह हो जाता है 906 इसको निकालनी का अलग लग तरीक है आप समानतर स्रेनी आप कर सकते हैं आप मल्टिप्लाइब बही कर सकते हैं तो और वैसे दश तक का पता ही वह दस टामस कितना हो जाएगा असी इसके बाद ग्यार्दफ करियेगा तो तो कि ना हो जाएगा मलिबूनें में यहाँ पहला पता है स्टोन .... इसका बन इसके वहां से निकाल के और नई तो आप एपी लगा सकते देखिए पहला टर्म क्या आगा एट वन टु वन एट आएगा आठ गूने दो कितना होता है 16 आठ गूने तीन कितना होता है 24 आठ गूने चार कितना होता है 32 ठीक है इसके बाद नहीं जाना है हम लोग को कहा तक करना है आठ हुने पंद्रह तक पंद्रह तक जो वालो गारे इसका समेशन करना है योग निकालना है टोटल को एट कर ये किसमें है एपी में क्योंकि यह पहला पत कितना है टी समान अंत्रा जो पिछले कौईशन में बता रही दिए टीक है यहां पे आठ सब्रम है कितना है एट ठीक है एट है और नमर अफ टर्म भी पता है पदो की संख्या कितना है 15 है हम लोग जब समेशन निकालिएगा समेशन एपी का समेशन हम योग निकालते है उसका फर्मला होता है एन बाइ टू टू ए प्लस एन माइनस वान इंटू जहाँ पर ए है आपका पहला पत एन है नमर ऑफ पदो की संख्या डी है आपका समान यहाँ पर कितब सेगा और कितना होजेगा और धो यहाँ से आमलोग कैल्कुलेट कर यहाँ से olsun गोट्टा गू tentang ऑन्द्रेव टेवी यहाँ पर两 12 12 8 के गुणा करिएगा कितना होगा अठ चुक 323 8 311 12 ठीक है 112 यहां से कैल्कुलेट करिए कितना होजाएगा यह 15 बट्टा दो इन्टु यहां पर कितना होजाएगा 16 बट्टा ठीक है और यहां पर काल्कुलेट करिएगा तो होजाएगा 15 बट्टा गुणने 64 को गुणा कर दीजिए इस तरह से भी आप कर सकते हैं समान अंत्राल का समान तरस्रेनिक आपको फर्मुला इस समेशन का फर्मुला यूज करना है अराम से इसको सट कर लेना ठीक है अब दिख्टें नेक्सक्वेस्टेंस कई रूप्या 700 किड़ासी एक विध्यालन की विध्यार्थियों को उनकी साक्षेट्निक उपलब्धियों के अलिए 7 नगत पुरूषकार देने का परियों को गये यदि पर्तिक पुरूषकार अपने प्रूसकाल से 20 कम हो तो पर्थम प्रूसकाल क्या और च्छाल से बाद आणशालय। प्रूसकाल रखा गया ठीक है। कितना प्रूसकाल रखा गया साथ है टॉटल क्तने प्रूसकाल है초ень साथ और इस प्रोशकार के लिए टोटल पईसा कर रहे हैं इसकुल वाले कितने 500 रुपया तो साथ सो रुपया प्रोशकार इस तरह की है कि पहला पूरज़कार है ए रूपया का ठीक है दूसरा पूरफॉजकार क्या होना चाहिए उससे 20 कम होना चाहिए इस से 20 कम ए listen से पहले संसे भरीझ ऐसे क्या क्या होगा कि यह सीटें कितना हो जाएगा पहला थाण को मिलेगा 920 सब्सक्राइए सब्सक्राइए टीक मीलेAM दूसरा तीसरा चॉंफा प्लचम छेटा और सातम क्याँ के दिए यहां पर दिया हुआ है टूटल पुरुषकर कितना साथ सुर्पिया सबको जूर दीजिएगा तो कितना यह साथ सो का बड़ाबर हो जाएगा तो जूर एक तो कितना बनेगा यह साथ बार यह है तो सेवन ए हो जाएगा minus देगिए 20 और 40 60 minus 60 और minus 60 minus 120 और 80 120 और 80 200 200 एक 300 और यह हो जाएगा 420 यह कितना हो जाएगा 420 यह बराबर किसका है 700 के बराबर है तो 7 1 equal to क्या हो जाएगा 700 plus 420 is equal to कितना हो जाएगा यह 1120 यह निकलना है हम लोग को तो 1120 बटा क्या करिएगा साथ से 120 में भागा दे दीजे कितना हो जाएगा एक टाइम लगेगा साथ एक टाैम लगेगा साथ यहां पर कितना निकल घया टाइक है डिओसासाक ट्रृट है कि इस्ञुखक कितने होता है 202 यह हो गया उंसिल यह जीरough जाएगा रहन जाएगा किंश हाएगा sitzt त्सक्तिर प्रश कर गुष्यां इस रोपिया कर गो थे सोठा को कर गेंगे मिलेकर दूसरे को बहले गाइश एक सोंथे और गुडवरा आ यहीं साथ को है पहला आगमे को मिला इतना पैसा दूसरा को तीसरा चाहता बचमाथ अठा अग शट्था यही ता इसका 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 एंसर हो जाएगा आपको कुछ साथ से नमबर नेक्स कुष्चिन से कितने संख्या साथ से विभाज है नमबर है और विवज़ित का संख्या कहां से स्टाट हुथ है पहले इसका फैला कोशिशन बनेगा कित तीन अंगो का संख्या होगा Magic, पहला तीनंग कोवकर संख्या कौन सा है by 100 थिकुत जो सा से डिविसिवल बना पहला साध तीनंग कोवकर संख्या कौन थिघक है अपक्षी 105 105 में भाग दो कि विभाद पहला देख साथ एकंख एकंग सा तीन पांच था, हम एकंग सांथ दूरी 5 टेक में जो तीनम को का संख्या है जो साथ से विभाज है वो कौन सा है आपका 105 दूसरा कौन सा होगा कि 112 तीसरा क्या होगा 119 चौन्था क्या होगा 126 ऐसे करके और लास्ट कौन सा होगा ठीक है हम लोग को नम्मर अब संख्या पुछ रहा है न तो देखें यहां पे एकल अब कितने होगे 105 दूनों का डिफ्रेंस कितना है कि साथ हम लोग को चाहिए क्या अब नम्मर देखें तीनमकों का लास्ट संख्या कौन सा होगा 9 999 इसको देखें साथ से डिवाइस करिएगा होगा डिवाइट कि साथ कि दू आ गया 9 कि साथ चुक अठ्धाई सा जाएगा यहां पे एक mitä यहन नहीं पर आपने कुछ साथ से एक साथ एक आ जाएगा ना साथ दूना आ प्या होता है की साध आगे यहां पर 5 एक साथ यह वर यह बेंती होगा पने कि यहां पे टू ठीक है यहां पे साथ भाना जी के तू बनेगा टू साथ चोक अठाइस एक को टारणी ओर ठीक है दो गया साथ चोक अठाइस चौदा अठाइस एक बचे गा शौल नहीं बनेगा ताकर लास्ट जो नमबर डिविजेवल है वहाँ आपका 994 ठीक है तो last term भी आपको पता चलिया वो कितना है 994 तो हम लोग number of term निकाल सकते हो इसे एपी भाले formula से a plus n minus 1 into d कुछ नहीं करना है सब value put कर देना है 994 is equal to हो जाएगा आपका यह है 105 plus n minus 1 निकालना ही है into d कितना है 7 इसको calculate कर लिजी आपके एक answer आजाएगा आप इसको ticker कर दीजी ठीक है calculate कैसे करिएगा लोग किया करना क्या है हम लोग को 994 minus करना है 105 105 इक्वल कर दीजिए इसमें एड हो जाएगा आपका प्लस सेवेन प्लस साथ को एड कर दीजिए कर दीजिए ठीक है 994 minus 105 5 994 minus होगा नजी minus 10 105 और यह हो जाएगा प्लस सेवेन प्लस सेवेन प्लस सेवेन प्लस सेवेन कर दीजिए एड हो पता नहीं क्याल सी काम नहीं कर रही है है यहां पर कर देते हैं यह हो गये 994 और यहां पर 105 यह आ रहा है आपका 9 ठीक है यह बच गया 8 यह भी 8 इसमें 7 8 कर दीजिए तो कितना हो गया आपका यह आज पास आ जाएगा इसको एक बार काल्कुलेशन चेक कर दीजिए इस तरह से आप इसको बना लिजिए अगला कुशन देखते हैं के रहेदर 20th सिंखला देे कहई रहा है सिंखला 28-23 ऑन्ती अंतीप पद से बिश्मा पद है अगला स्ट टरम अफ शूरु इज आप देखेक, पद है देखें सिंगला है तीन आठ तेरह ऐसे करकर के है दोसो तिर पंतर इस बर इधर से 20 टम नहीं पूछ रहा है इस बर कहा रहा है इधर से 20 समार टम कौन सा हो ठीक है रिवर्स आगे से वह सब जिसमार टम निकलना है जो आगे से हो इसके लिए थोड़ा कंसेप्ट बताते हैं बहुत अच्छा यह भी एपी का कुश्चन हो गया समंतर से रेनी का आप इसको भी इसली कर सकते हैं कि देखिया कॉमन डिफरेंस यहां पर कितना है 5 5 3 8 5 13 सब जब पांच से समान अंतराल कितना है इधर से हमें डिफर से देखना है हमारा यहां पर पहला पद क्या हो जाएगा पहला पद यह हो जाएगा पद 203 पं ठीक है और समान अंतराल अंतराल हो जाएगा आपका माइनस पांच हो जाएगा को कि हम लोग उल्टा कर रहे हैं इस बार हो गया? पहला पद हो गया? यह हो गया तो हम लोग को क्या करना है? 20 मा पद निकालना है तो N दिया हुआ है कितना? 20 तो 20 मा पद निकालना है है यह कितना है कि 200 Drive drill plus हो जाएगा कि एक नाइपीस हर गए-ृ कि था जीह दोसुट कि पंपीक है हुजय हो जाएगा यह जारबी मिस इंटू-5 अनिश दोसे घीरपण है लो हो 210 जाएगा है तो यह बच जाएगा पांच और यह हो जाएगा 158 यह एंसर जाएगा 150 वहत अचान था इसको भी हम लोग इसमें भी आप चेक क्या करिएगा कि पहला तीन डिजिट का नमर कौन सा है जो साथ से डिवेज़ेवल और लास्ट कौन सा है साथ से कट जा रहा है तोनों नमर को देख लीजिए उसके बाद आप एपी में लगा के अराम से सोल्ट कर सकते हो इसे यह कोईशन थे एंसर क्या दोइस गुलाब के बहुत हैं 21 दूसरी पंगती में और तीसरी में 19 है और इसी परकार आगे भी है अंतिम पंगती में पांच गुलाब के बहुत हो तो पुल पुस्षेज की पंगतिया की संखिया है ठीक है देखें क्वेशन्स है क्या इसको फूरा अच्छे से बता देते कि एक ये लाइन है ठीक है लएन है अब घर पर देखते हैं एक लाइन है फिर से एक और लाइन है कि फिर से एक और लाइन है के ठिके एक लाइन है इस्क फूल का गमला रखा गया है इस लाइन में टोटल है कितना तर्य स्छरे से निद्ध में कि फूलल यह करें ठीसरा अंत्र है लिएग्स itism दूस्ड़ा निस दूसरा है रखा गया और जो अंधी उसके बाद नीचे कितना होगा 17 फिर कितना आएगा यहां पर 15 फिर कितना आएगा 13 ऐसे करकर के और जाइएगा नीचे तो सबसे लास्ट वला जो आएगा तो सबसे जो लास्ट वला होगा ठीक है सबसे जो लास्ट वला है उस पर है कितना है पांच है सबसे लास्ट में कितना है पांच है तब पूछ रहा है हम लोगों से कि टोटल नम्मर उफ जो ये है सेज, लाइन कितना है, साथ होगा सबसे कम, तो उसे देखिए सब में तो दो का डिफेंस है तो इसमें कितना होना चाहिए, इसमें अगर 5 है तो इसमें कितना होना है, 7 इसमें कितना होना चाहिए, 9 इसमें कितना होना चाहिए, 11 इसमें कितना होना चाहिए, 13, 13 होगे यहाँ और यह 17 देखिए 13 इधर हो गया यहां पर कितना हो गया एक दो तीन चार और यहां पर तिरह तक है यह पांच छे साथ आठ नौ दस टोटल कितना होगा रो दस हो जागा तो एंसर क्या जाएगा दस सी नमर हो जागा आदाम से इसे हैं इसमें जस्ट यह चीक करना था कि पहला गम्ला में कितना रखा गया है अगलं के मताय कर सकते आप इसको कर सकते लो कि बरतमानश से तीन वार्श पूरव हो और पांच वार्श भाष वार्श बपतान की Utilisilisimosire परश्चात कुमार सोनु के आयू वर्षो के विद कर्मान का योग वन वाई तीन है तो सोनु का बर्थ मान आयू क्या हो देखिए मान लेते हैं माना की सोनु का बर्थ मान आयू एक्स है ठीक है कितना है एक्स एक्स वर्ष आप देखिए क्वेशन के नुसर क्या केड़ा है तीन साल पहले देखिए इसे समझे अगर मान लिजा भी है दो हजार तोईस ठीक है तीन साल पहले मतलब क्या बाद दो हजार बीस होगा और पांच साल बाद पांच साल बाद कितना हो जागा तोजार अटैस ठीक है अगर पर्जेंट में आपका आयू है एक्स साल तिन, शर्ट, टीका, एक्स रर्त है, तेन साल पहले इसका अई हो कितना होगा, एक्स मॉनस तरी, और आपका पांक साल बाद कितना होगा, ये पांस तिन अाट, ये कितना हो जाएगा, एक्स पलस प्लिस, ठीक है, यहाँ पर कोशेंद देखीगा, है तो इक्वेशन है तीन साथ पूर्ट तीन वर्स पहले पहले सोनू का आयू कितना होगा एक्स माइनस थ्री और पांच पांच वर्स पहले सोनू का आयू कितना होगा एक्स माइनस प्लस फाई यही दिया हुआ है देखिए एक्स माइनस इक्स माइनस थ्री तीन साल पहले का आयू और अभी पांच साल बाद का आयू का अनुपाद दिया हुआ है एक बट्टा तीन अब इसको क्रोष मल्टिप्लाई कर दीजिए कितना हो जागे यहाँ थी एक्स माइनस नाइन इस इक्स प्लस पाईब ठीक है यहाँ पर हो गोई प्रखता म liberty यूँ होदा तुछ करना कि क्या को कााोई गोर सब्सक्राइब करना कि अगर लिए पहले बता रहें तो पहले सवी क्षोड़ाइब आपकर ब Leuten रॉनघ रहा है दुछ यह अगर अभी कंख क्यव daughter है दस साल ठीक है कोई पूछे आपका 2020 में कितने साल का आप थे क्या बोलिएगा साथ साल का थीन साल कम हो जाएगा अगर बोले अगर कोई आपसे पूछा जाए आपसे कि आपका आयू वह उम्र 2008 में कितना होगा क्या बोली यहां से अब हमारे 2000 थेश में है तससल थाथ यहीं कनसेट कि यूज करना है अगर पीछे पूछे तो मैनस करना है अगर आगे पूछे तो उसमें हम लोग को प्लस कर देंगा अगला और वोट में के जावी का है एक करेंग है कि यह कहला है एक मोंटर पूट कि जिसके सांथ जल्में गति केंग कितना है अठार गंटा अठार किलम्टे पर घंटा है वह समान अस्थान पर धारा के साथ 24 किलोमेटर जाने में चित्ता समाई लेती है उससे एक घंटा अधिक बिप्रिज वापस आने में लेती तो धारा के गती क्या होगा देखे कहां मलीं जी कि नदी यह क्या है को बैसका कि रिरी किलोमेटर पर घंटा से इसी नदी को यहां से यहां तक किया ट्राइबल करता है być यहां से यहां तक जाती है इसका दूरी है, 24 km, तो इसका डूरी है 24 kms, और इधार नदी भी बहरी होगी, नदी का जो a speed है, यह भी है, आपका नदी का a speed है। और आपका फिर इदर से इदर भी जाएगे दी कि इदर से इदर llag तक शाने में लग रहा है टाइम टी गहँड़ा है टी घंटा लगे थीदी समय लग फिर आणे में किन्ता लगे सब्सक्राइब दर ने सब्सक्राइब आए इसे और यह याँ से निल्मत्राइब को नीकालना है यह देखिए धारा का इस्पीट निकाला है यहां पर दिया हुआ है मोटर बोट का कि सांध्य जल्वे चाल दिया हुआ है कितना है कि 18 किलोमीटर पर घंट ठीक है अठार किलोमीटर है तो देखिए जब भी अगर मालीजे भी है आपका कि नादी का चाल है तो हमारा जो मोटर का चाल को उस दिशा में जब जाएगा तो तब हो जाता है आपका लगा लेजएक का फर्मूला तो दूरी बराबर क्या होता है साल गुने का समाई घक है समाई इसको सफ्रेश कर देते हैं तो दूरी बराबर क्या होता है चाल गुने, समाई, समाई, ठीक है, जब वो सेम दिशा में जा रहा है, तो उसका स्वीट कितना है, भी माइनस 18, तो चाल है अपका भी माइनस 18, और समाई लग रहा था T, यह डिस्टेंस कितना था, 24 किलो मीटर, जब यह सेम दिशा में जा रहा था, यह equation हो जाएगा आपका स्वीट कितना हो जाता है, आपका भी प्लस 18, डिस्टेंस फिर से सेम ही है, यह कितना हो जाएगा, भी प्लस 18, बट उसमें समाई कितना लग रहा था, T प्लस 1 गट, यहां पर कितना हो जाएगा, T प्लस 1, तो यहां पे देखिएगा दो equations है, तो वहर्यवल है, दोनों को solve क करने से क्या जाएगा answer आ जाएगा आप solve कर सकते हैं इसको solve करने के लिए arrange कर देते देखिए यहां से arrange कर यह बाइला equations को देखिए यह equation दो हो जाएगा थोड़ा lengthy है लेंदी नहीं के calculate इसमें जाएगा है 24 इकल टू क्या हो जाएगा भी टी माइनस 18 टी ठीक है यह equation first second में देखिएगा तो 24 बरावर क्या हो जाएगा यहां से भी टी प्लस 18 टी ठीक है ठीक है ठीक है ठीक यह थी प्लस भी प्लस 18 अटार बैस भी टी Vt plus V is equal to कितना जाएगा अच्छे और यह दूसरा एक्विस्न क्या है ये Vt minus 18 T equal to कितना है ये ये है आपका 24 गुट दूनों को क्या करिए घाटा दीजे एक दूसरा को घाटा यहगा या add कर दीजे एट करिएगा तो ये दूनों cancel हो जाएगा तो बीटी इकल टो कितना आ जाएगा 24 माइनस माइनस 18 प्लस 6 ठीक है इसको कैल्कुलेट कर लिजेगा आप ठीक है इसको कैल्कुलेट करिएगा तो आपका एंसर आ जाएगा जो सांथ जल में एस्पीड होता है वो हो जाएगा आपका दी नमर 24 आपका एंसर आप इसको कैल्कुलेट कर लिजेगा दोने को सॉल्व करके यहां पर टाइम नहीं है वीडियो लंबा हो जाएगा ठीक है अगला क्वेशन को देखते है नहीं होगा कैल्कुलेशन ता आप कोमेंट बोक्स में लिखेगा अगले वीडियो है उसको कैल्कुलेशन भी करनेगे तो क्या है क्या है डिखाति समिक्रान दिया हुआ है कि एक सब्सक्राइब कर दिखाति समिक्रान दिया हुआ है कि एकस माइनस अगर पता ही है दोनों अगर मूल्स बनावर हो तो इसक्वार राइब क्या होना चाहिए, 0, d क्या होता है, b square minus 4ac, ठीक है, 4ac क्या होना चाहिए, 0, यहाँ पर देखिएगा, b कितना है, यहाँ यहाँ है, 2k, minus 2k, ठीक है, a है, आपका, k, और आपका c कितना है, 6, इसमें डालिएगा b square में, b square minus 4ac में, तो कितना हो जाएगा, b, k, 2k का square, minus 4ac, 4a कितना है, k, c कितना है, 6, equal to 0 हो जाएगा, यही, equal to क्या करना है, 0, यह हो जाएगा, आपका 4k square, बरावर कितना हो गया, 24k, k से k cancel, यह हो जाएगा, 6 times, मनलब k equal to कितना हो जाएगा, 6, एंसर क्या हो जाएगा, b, very simple, याद रखिएगा, जब भी, तोनों मूल बड़ावर होगा, किसी भी समय कराएगा, तोनों मूल क्या होना चेए, बड़ावर तो हमें साथ, d equal to 0, d क्या होता है, b square minus 4ac, और ऐस से में अगर मूलो का सम पूचे तो क्या होता है, minus by a होता है, और मूलो का प्रोड़क्ट क्या होता है, cya होता है, यह सब याद रखिएगा, तीक है, यहाँ पर questions है, two consecutive, दो कर्मवार्द, विसम, धनात्पक संख्याओं, इस परकार उनके वर्कों का योग 290 है, तो हो संख ना, 5, इस संख्याओं क्या होगा है, एक, तीन, पांच, साथ, इसे करके है, कहरें, तुखल लगतार इस संख्याओं का वर्कों का योग, अगर 290 है, तो हो संख्याओं निकाल लिएता है, इसको आप बहुत तरीका से निकाल से, डिरेक्टे इसको करिए, 11 का स्कूर कितना होता है, 121 और 13 का स्कूर कितना है, 119 तर दुनों को एट कर यह कितना होगा, यह 290 हो जाता है, ऐसे भी आप निकाल सकते डिरेक्टे एंसर, ने तो आप बेसिक से निकाल सकते हैं, तो यहां पर देखें, बहुत असान है, इसमें कैल्कूलेशन को एट टेक्निक सिखने की जरुद नहीं, सिंप्ल एस्पाइड कर दीजिए, इसका कितना हो गया, दूसा का चिक कर लिजिए, 181 प्लस, 120 से काम है तो यह होगा नहीं, इसमें 13, 179 यह 225, यह 290 से जाएदा है, यह भी होगा नहीं, यह तो 400 क्या स्पास होगा नहीं, इसे भी कैल्कूलेट कर इसका एंसर वही हो जागा यह नमर, 26 नमर कॉश्चन जाएगा, कि की का वह हमान, जिसके लिए समी कराँ, जिसके लिए कोई भी हाल नहीं हो, देखे, 3x-y प्लस 5 इकल टू 0, 6xy प्लस k इकल टू क्या है, 0, कहाँ है, y का वह निकाल गए, जिसके लिए क्या हो, कोई भी मान नहीं हो, कोई भी मान नहीं होगा, कब नहीं होगा, जब इसका multiple हमेशा ratio क्या होना चाहिए, ब्रावर होना चाहिए, जैसे देखे, यह से आउता है, ax प्लस by प्लस c, सब में 1 लगा दिजिए, और a2x प्लस b2y प्लस c2 इकल टू 0, 2 है न, अगर इसका कोई भी हल नहीं होगा, तब हमेशा होगा, a1 बट्टा, a2 ब्रावर होना चाहिए, b1 बट्टा, b2 ब्रावर होना चाहिए, c1 बट्टा, c2, यहाँ पर भी सेम कर लिजिएगा, 3 wide 6, बannieबर होना चाहिए, 1 बट्टा, 2, दो न हो में, में मैंन्स मैंनसぶturus, बरावर किसका होना चाहिए, 5 बट्टा का है, ठीक है, यह भी कितना बन जाएगा, 1 बट्टा, कोई भी equal कर लिजिए, क्या बट्टा कीं बरावर, निकाल सकते है, यही एंसर क्या जाएगा क्या जाएगा क्या जाएगा क्या एक्वल टू दस क्या एंसर क्या जाएगा सीन में ठीक है next position देखते हैं क्या रहा है के का वह हमांद जिसके लिए रेखा हैं 3x प्लस 4y is equal to 5 and 5x plus 4y is equal to 4 और kx प्लस एक ही बिंदू पर मिलती है यह तीनों लाइन है एक मालेज जी यह लाइन है ठीक है एक यह है दो और आपका एक यह लाइन ठीक है यहाँ पर क्या कर रहा है तीनों मिल रहा है यहाँ पर क्या कर रहा है तीनों इस पॉइंट पर मिल रहा है यह लाइन का एक्विशन क्या है पहला लाइन का एक्विशन से आपका 3x plus 4y is equal to 5 दूसरा लाइन का एक्विशन क्या है 5x plus 4y is equal to 4 और तीसरा लाइन का एक्विशन क्या है kx plus 4y is equal to 6 इस पॉइंट पर मिल रहा है यही लाइन पर तक क्या रहा है k की वैलू कितना हो दोनों लाइन का एक्विशन अगर मिट कर रहा देगे तो यहां पर है 5x plus 4y is equal to कितना है यहां पर है 5x plus 4y is equal to कितना है 4 यह मां लिजे 1 है 2 है और यह आपका 3 है यह है आपका बात कर रहे हम 1 और 2 का ठीक है इसमें देखिएगा माइनस कर दीजिए तो माइनस करिएगा ते थे माइनस हो जागा इसमें से माइनस हो जागा माइनस 2x ौर यह माइनस करिएगा तो 1 और यह एक्स बराबर कितना हो जागा 1 है माइनस अख कर दो एक्स बराबर यह हो जागा मैनस 3 बट्टा 4y प्लस 4y बराबर 5 इसको कैल्कुलेट कर गए 5 दो ना 10 तेरा बट्टा 2 इन दोनों xy को तीसरा वाले में डाल दीजी तीसरा एक्वेशन कितना है कि x प्लस 4y बराबर 6 इसमें x और y क्या करती है डाल दीजी आप एक्स कितना आया था मैनस आप तो क्ये वाइट 2 हो जागा यह प्लस 4y कितना आया तेरा बट्टा 8 बराब कितना हो जागा छे मैनस के वाइट 2 is equal to क्या हो जागा 6-4 दूना 8 दूना 8 तेरा बट्टा 2 यह हो जागा कितना आका सेदूना 12 मैनस 1 बट्टा 2 मैनस के वाइट 2 is equal to minus 1 तो टू केंसी माइनस से माइनस केंसी के बाव कितना आगे एंसर के आ जाएगा एंसर के आजाएगा एंसर कुछ नहीं करना था दो इक्रिशन से को देखी इस दोनों सम्मिकरवन को हलकर लिजी जो पॉइंट आएगा थीज अवला में रख दीजिए एकस वाई के वैलू आप अगला क्यूशन दिखते हैं के रफिज अफ द फ्लूइंग कैन नोट वी दिफरेंस बिटू दिजिट नंबर अप्टें देंट इंटर्चेंजिंग दिजिट नेमली कित में से कौंसा एक दो अंकों की संख्या और अंकों का अस्थान आपस में बदलने के पैसात बनी पहले तो समझे दोंगों के संख्या होती क्या है और इसको पलट दीजिएगा तो क्या संख्या बनेगा 10y प्लस एक्स ठीक है आप दोनों का अंतर ले लिजिए अंतर कितना हो जाएगा 10y प्लस एक्स माइनस 10x प्लस वार इसको निकाली कितना हो जाएगा 10 में से माइनस 9y और माइनस 9x ठीक है डाइट मेंस वार 9y माइनस रौ रौना टिजिए जोवी अंतर होगा व्यारी सार नौ की मल्टिपल है दर वह नवह सकता है 28 Som tis Love सकता है सульт इस थे सब् fatty c traние ओएगे 8usch το कं से खवाम करें का मल्टिपल है यह नचा कर चोबन पूसेबल है और तालीच पोसेबल नहीं तो एंसर क्या जाएगा दी नमर अगए अंतर नहीं होगा क्योंकि अंतर हमें से क्या अब था 1 के मिल्टिपल होने चाहिए जैए जब इस April याध रखे जब्लिट्व संख्या चाओ करें कोई दो संख्या है उसको प्लट करके जो नए संख्या बनेगा और LED याग अंथर निकाले यह है आपका एक्स वाई यह हो गया माइनस वाई यह हो गया एक्स और यह हो गया माइनस इस लाइन को हम लो क्या बोलते है य उसरा लैंट क्या है वाई इक्स पर होता है यहो गया वाई पे जिरो होता है यह नहीं होगा यह x equal to 0 होता है, यह क्या होगा, x equal to 0, तो y equal to 0 होगे, यह वाला line, x-axis, x-axis को हम लोग क्या होते है, y equal to 0, इस line टो होते है, y equal to 0, आप दूसरा line है, y equal to minus 7, कि दहाँ होगा, नीचे में, यहाँ पे होजागा, अगर यह होजाए, यह होजाए, y equal to minus 7, आप देखें अज़े, पहला करा है, कोई हल नहीं होगा, कोई हल नहीं होगा, लास्क से देखें, दो हल होगा, कहीं कट कर रहा है, आपस में, यह गलत है, दूसरा करें, अनन्त हल होगा, यह भी गलत है, यह करें, एक हल होगा, यह गलत है, कोई हल नहीं होगा, यह करें, सही है, ठीक है, no solution, लिगें, no solution, इसका कोई भी solutions नहीं होगा, answer क्या जाएगा, a कचिए नमब्र ठीख नर्ट आईला एक्षेंस है यदि एक्षक्सक्णीव प्लस आ एक गुणनखण्ड एक्ष को माननकरम चैया ह sacar की इकषब। विब साथ है तो नहीं दोल्य मेंत आगया यह तो कि कुछए एक गुणनखण्ड देवा एक्यू एक्सक्यूब प्लस एक्सक्सीद स्क्राइब माइनस ब्लस ब्लस 6 इसका एक गुनन खंड है क्या एक्स př्लस ठील मिंस क्या हुआ x equal to minus 3 इस equation को satisfy करेगी अगर हम लोग इस equation में डाल दे-3 पर minus 3 तो कितना होगा minus 3 का q plus a into minus 3 का square minus b into minus 3 plus 6 कितना होगा यह दिखिए is equal to 0 है यह हो जगा minus 27 27 यह square है 9A ये प्लस हो जागा 3B प्लस 6 इकल टू 0 27 में से 9A प्लस 3B इकल टू कितना हो जागा 6 मैनस 6 प्लस 27 ठीक है मैनस 6 प्लस 27 तो मैनस 6 27 कितना हो जागा ये 21 21 एक्वेशन क्या होना हमारा 9A plus 3B इकल टू ऐखीज आप मेंस 3 कमन ले लिजे यहाँपे कितना बचएगा 3A प्लस B इकल टू 37 ये के बना इसको लिखेज क्या होत इए क्या होजागा इक्वेशन 2 आब इक्वेशन 1 break असर होनलों क्या हर ہیں कि बढ़ावर कितना हो जागा यहां पे 0 Caribbean 07 असे सिपने दर विदियो और आप 20 question और बच्चा हुआ है आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको continue करेंगे तो आप लोग क्या करें वीडियो को देखें लाइक करें और शेयर करें तो आज का class यहीं पे हम लोग वीडियो को इंड करते हैं तो आप हमारी चैनल को subscribe कर लिजे और आप आप करके भी आप कर सकते हैं फी बहुत minimum रखा गया है अब डीजेसी के लिए आपको सिर्फ 500 में पूरे कोर्स करवा रहे हैं उसमें आपको कोर्स भी है ठीक है test series भी है test series करवाएंगे आपको और 100% guarantee है selection की इसलिए आप जलती से आप एड्मिशन ले सकते हैं 25 मार्स तक हमार स्टार्ट करें अभी हमारे पास online की वह फैसलिटी है offline की वह फैसलिटी है तो आप जहां भी चाहिएगा वहाँ आप जोइन कर सकते हैं यहीं दाज़कर वीडियो थैंक्यों